हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है V4UPSC। पहले हम लोग विशेष ज्ञान एडुयान थे दोस्तों, लेकिन सर्टेन रीज़न के कारण यूट्यूब पे सर्चिंग प्रॉब्लम होने के कारण और बहुत सारे चैनल्स नाम से थे, इसलिए हम लोग जो है अब अपने चैनल का नाम चेंज करके V4UPSC कर रहे हैं। और यहाँ पर आज आपके लिए एक बहुत ही छोटा मगर इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर के आए हैं दोस्तों कि अभी तक जो हमारी पाकिस्तान, China और BANGLADESH की जो सीमाएँ थी, जिसको हमारी विभिन्न प्रकार की जो हमारी central arm police force protect करती थी, अभी उनको एक बहुत बड़ा हथियार मिलने जा रहा है दोस्तों। और ये ऐसा हथियार होगा जो वो खुद नहीं चलाएँगे, लेकिन इससे उनको बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है। और ये कौन सी हथियार है दोस्तों, तो ये है आपका the eagle eye from the space. यानी अब हमारे जो गृह मंत्रालय है उसका एक अपना SATELLITE SYSTEM होगा, जिसके द्वारा वो आपकी इंडिया के जो विभिन्न बॉर्डर्स एरिया हैं, खासतौर पे पाकिस्तान, China और BANGLADESH, जहां से हमें बहुत ज़्यादा थ्रेट, इंसर्जेंसी और घुसपैठ की कोशिशें लगातार होती है, तो इन क्षेत्रों पर आज के टाइम में क्या करेगा MHA, वो अपना शिकंजा कसेगा और अपनी वो एक नई आपका उपग्रह प्रणाली को स्थापित करेगा। तो इस टॉपिक में हम लोग देखेंगे दोस्तों कि आपकी MHA क्या क्या रोल होता है आपकी पूरे देश की सिक्योरिटी में, सेफ्टी में। MHA के अंदर कौन-कौन सी यूनिट हैं आपकी आर्म फोर्सेस की जो आती हैं। प्लस में हम लोग ये भी देखेंगे कि क्या MHA ये सैटेलाइट खुद बिल्डअप करने वाला है या किसी की हेल्प लेगा, और इससे हमारी बॉर्डर एरिया किस तरह से प्रोटेक्ट हो जाएगी, किस तरह से ज़्यादा सेफ होगी, इन सभी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। सबसे पहले देखिए दोस्तों, तो हमारे आज़ाद हिंद फौज के जो नेताजी थे, उनका ये हमेशा से ये सोच रही थी कि जो हमारी फौजें हों वो हमेशा से क्या हों, आज़ाद हों, यानी उन पे किसी भी तरह का कोई प्रेशर ना हो। जो आज के टाइम में देखने को मिल रहा है कि हमारी जो गवर्नमेंट है उसने फ्री हैंड दे रखा है हमारी army, navy, air force, CAPF, इन सभी को कि जहां आपको जो सही लगता है हमारे मातृभूमि की रक्षा के लिए आप वो स्टेप उठाइए, आप उस स्टेप को फॉरवर्ड कीजिए और पूरी गवर्नमेंट जो है आपको बैक करेगी। इसी कारण से आप देखो, चाहे वो उरी अटैक हो, बालाकोट स्ट्राइक हो, आपके पठानकोट के बाद आपकी एयर स्ट्राइक हो, इन सभी में, या फिर आपका म्यांमार में जो आपका ऑपरेशन होता है, इन सभी में आप देखो गवर्नमेंट का फुल सपोर्ट रहता है। और ख़ास तौर पे जो हमारे एनएसए हैं अजीत डोभाल, उनकी एक बहुत ही अहम किरदार रहता है इन सभी चीज़ों में। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले अगर बात करें MHA की, तो MINISTRY OF HOME AFFAIRS जो होती है दोस्तों, भारत का जो गृह मंत्रालय है, वो आपका अगर देखो तो उसके अंतर्गत में टोटल सेवन आपको सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस देखने को मिलेंगी। पहले इन्हें क्या बोला जाता था, पहले इन्हें पैरामिलिट्री फोर्स <clears throat> बोला जाता था, या फिर इन्हें केंद्रीय उपरक्षा बल भी बोला जाता था, लेकिन अभी क्या है, इनका नाम चेंज किया गया है और अब ये पैरामिलिट्री फोर्स नहीं कहलाते, अब ये कहलाते हैं CAPF, central armed police force. और इसमें देखोगे आज के टाइम में आपकी सेवन अलग अलग तरह की यूनिट वर्क करती है। एक है आपका असम राइफल्स, जो इन सभी सातों यूनिट में सबसे पुराना है दोस्तों। ये लगभग अंग्रेजों के टाइम में देखा जाए तो लगभग 1960 के आसपास इस यूनिट का इस्टेब्लिश किया गया था। और सबसे नया अगर मैं बात करूं दोस्तों तो इसमें आपको देखने को मिलेगा ITBP, जो स्पेशली आपका जो हाई हिली स्नो एरिया जो है, खास तौर पे आपका China रीजन्स का, जो इंडिया China जो एलएसी एरिया है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आपका ये बनाया गया था। तो अभी के टाइम में आपकी MHA के अंतर्गत, गृह मंत्रालय के अंतर्गत आपकी सात यूनिट है। Assam rifles, border security force जो आपकी Pakistan और BanglaDesh वाले जो बॉर्डर है उसको प्रोटेक्ट करता है। CISF जो आपकी इंस्टीट्यूशनल है, जैसे एयरपोर्ट, आपकी जो मॉन्यूमेंट्स हो गए, जो आपके इम्पोर्टेंट औद्योगिक प्रस्थान हो गए, फैक्ट्रीज हो गई, वहाँ इनको ये प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। CRPF आप जान ही रहे हो, पूरे देश में कहीं भी आपकी इंसर्जेंसी हो, चाहे वो पठार हो, पहाड़ हो, मैदान हो, दलदली क्षेत्र हो, रेगिस्तान हो, इन सभी में हमारी जो CRPF है वो आप बिल्कुल क्रूशियल रोल प्ले करती है। और एक कह सकते हो कि जो आपकी इंटरनल इंसर्जेंसी है उसको टैकल करने में जो CRPF है ये बिल्कुल बैकबोन का काम करती है। ITBP आप जान रहे हो कि ये इंडियन तिब्बत आपका बटालियन पुलिस है, जो मेनली हम लोग कभी भी देखो जो वो एरिया जिसको China ने उन्नीस सौ उनसठ में एनेक्स किया है, ऑफिशियली हम ये मानते हैं कि वो China का पार्ट है, बट अभी भी हम ये मान के चलते हैं अपने अंदर कि ये जो है वो तिब्बत है। और इसी कारण से देखिए तो ITBP यहाँ पर इंडिया तिब्बत बटालियन पुलिस है, ना कि या बॉर्डर पुलिस है, ना कि आपका इंडो China बॉर्डर पुलिस। ये आपका मेनली ITBP है जो हाई हिल्स एरिया में आपकी गार्डियन करती है। फिर आपका NSG, ये आपने फर्स्ट टाइम सुना होगा या देखा होगा आपकी 2008 में जो हमारे मुंबई अटैक जो हुए थे 26/11, उस टाइम फर्स्ट पहली बार आपने इस NSG का नाम सुना होगा, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स का। और ये काफ़ी जो कोवर्ट ऑपरेशन है उनको ये टैकल करने में काफ़ी इनकी महारत हासिल है। आपकी कोवर्ट ऑपरेशन ये बहुत अच्छे से डील करते हैं। और साथ ही साथ जो सेवन यूनिट है वो है आपकी SSB, सशस्त्र सीमा बल, ठीक है। BSF को हिंदी में बोला जाता है सीमा सुरक्षा बल, और ये है आपका सशस्त्र सीमा बल जो आपकी नेपाल और भूटान वाला जो एरिया, जहाँ पर उतना ज़्यादा इंसर्जेंसी तो नहीं है, बट तस्करी, नकली नोट, इन चीज़ों का खतरा थोड़ा रहता है, तो ये उस वाले क्षेत्र को प्रोटेक्ट करते हैं। तो टोटल आज के टाइम में सेवन यूनिट्स हैं जो आपकी वर्क कर रही हैं। और उसके कारण आप देखोगे कि जो MHA है, MHA ने क्या किया है, तो अभी MHA ने क्या किया दोस्तों कि जैसे जैसे अभी आप देख रहे हो कि उधर यूक्रेन रसिया टेंशन बढ़ रहा है, फिर आपका ताइवान China का टेंशन बढ़ रहा है, तो और ऊपर से अभी Pakistan के साथ जो China की घनिष्ठता बढ़ी है उसके कारण उसने जो है बिल्कुल state of the art weapon, जो बिल्कुल ही बेहतरीन ढंग के हथियार हैं, अब China ने Pakistan को वो चीज़ें प्रोवाइड करनी शुरू कर दी है ताकि Pakistan जो है वो इंडिया के खिलाफ आपके जो अपने एक्शंस हैं, जो अपने ऑपरेशंस हैं, उसको वो कंटिन्यू कर सके। और आज के टाइम में अगर आप देखो तो ये पूरा इंडिया का मैप है दोस्तों, जहाँ पर आपकी अलग-अलग जो आपकी ये आर्म फोर्सेस है वो प्रोटेक्ट करती है। तो ये एरिया हमने बता दिया कि आपका कच्छ ऑफ रन से लेकर के जो ये एरिया है आपका एलओसी तक, ये आपका प्रोटेक्ट करता है बीएसएफ। और उसके बाद इधर जो आप देख लो तो ये जो एरिया है आपका सियाचिन ग्लेशियर से लेकर के आपके लगभग उत्तराखंड का जो एरिया है लिपुलेख दर्रा तक, वहाँ आपको देखने को मिल जाएगा ITBP। बीच में जो ये नेपाल का एरिया आता है दोस्तों, यहाँ पर आपको मिलेगी SSB। फिर से देखो सिक्किम वाले क्षेत्र में आपको ITBP मिल जाएगी। फिर यहाँ पर देखो भूटान वाले क्षेत्र में तो फिर से यहाँ पर SSB मिलेगी। उसके बाद फिर से अरुणाचल वाला जो एरिया है वहाँ पर आपको ITBP deploy है। <clears throat> यहाँ पर म्यांमार जो बॉर्डर है दोस्तों, तो वो हमारी असम राइफल्स जो है वो उसको प्रोटेक्ट करती है म्यांमार बॉर्डर को। और यहाँ पर देख लो तो आपकी Bangladesh बॉर्डर है, फिर से इसको बीएसएफ ऑपरेट करती है। यानी इस पूरे क्षेत्र में अगर आप देखो तो चार आपकी जो ऐसी आर्म फोर्सेस हैं, एक बीएसएफ, ITBP, SSB और असम राइफल्स, इनको इसमें बॉर्डर की सिक्योरिटी को जिम्मेवारी दी गई है। लेकिन जो ये आपकी SATELLITE SYSTEM होगी, इसकी एक्सेस फिलहाल जो है आपकी असम राइफल्स को नहीं दी गई है। इसकी फिलहाल इसकी जो एक्सेस है वो आपकी बीएसएफ, ITBP और SSB के अलावा जो हमारे CRPF है, जो हमारी इंटरनल इंसर्जेंसी को कंट्रोल करती है, उसको ही इसकी जिम्मेवारी दी गई है। और यहाँ पर आप उनके थोड़े इमेजेस देख सकते हो, ये आपकी ITBP की है, ये आपका CRPF का है जो आपको देखने को मिल जाएगा, आ, ये आपकी SSB के ड्रेसेस हैं और फिर ये BSF BORDER SECURITY FORCES के हैं। और अब देखो तो इनके ऊपर जो हमने बताया कि अभी कड़ी नज़र रखने के लिए ISRO की हेल्प ली जाएगी और यहाँ पर एक खास तरह का SURVILLANCE SATELLITE डाला जाएगा जिसको हम लोग बोलते हैं EOS। ये नाम याद रखिएगा दोस्तों, आपके एग्जाम पर्पस से थोड़ा इंपॉर्टेंट होगा। EOS जिसको बोलते हैं EARTH OBSERVATION SATELLITE। Mainly इसका काम क्या होता है दोस्तों, तो इसकी वैरायटी ऑफ वर्क्स हैं। पहले तो ये क्या करती हैं, एक निश्चित जगह पे, यानी वैसे तो बाकी सैटेलाइट अर्थ को रिवॉल्व करती है, लेकिन ये बिल्कुल अर्थ को रिवॉल्व तो करती है, रोटेट करती है अर्थ के चारों तरफ, लेकिन आप इसको किसी भी एक स्थान के ऊपर फोकस कर सकते हो। जैसा कि आपने फिल्मों में भी देखा होगा, बालाकोट स्ट्राइक या उरी जैसी मूवीज़ में भी देखी होगी कि इसरो ने इस तरह की चीज़ों की हेल्प से <clears throat> जो आपके दुश्मन में आतंकवादी ठिकाने हैं, इस तरह की चीज़ों का पता लगाती है। बॉर्डर एरिया पे अभी देखो चीन की किस तरह से डिप्लॉयमेंट है, बिल्डअप है, उन सारी चीज़ों की जो खबर है हमें इसी तरह के सैटेलाइट ईओएस से मिलती है दोस्तों, और इसी कारण से ईओएस जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप देखिए इस ईओएस में तो किस तरह की चीज़ें लगी होती है, तो यहाँ पर रडार इमेजिंग होता है, माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग होता है, कार्टोग्राफिक सैटेलाइट होते हैं, और इसमें जो है थर्मल हीट कैमरा, आपके नाइट विजन कैमरा, इस तरह की चीज़ें लगी होती है, इंफ्रारेड कैमराज होते हैं, ताकि वहाँ पर जिस तरह की अगर हलचल होगी तो वो हीट सेंसिंग के कारण या नाइट में भी बिल्कुल अच्छी तरह से वर्क कर पाता है। इस साल इसी तरह का एक और सैटेलाइट हमारे इसरो के द्वारा छोड़ा गया, जिसको हम लोग EOS earth observation satellite four या रिसेट वन ए भी बोलते हैं। ये भी एक तरह का आपका आ, कह सकते हो निगरानी SURVILLANCE SETELLITE है। और भारत ने अगर बात की जाए तो पिछले 43 सालों में अभी लगभग 41 ऐसे EOS SETELLITE लॉन्च कर चुके हैं, जिसमें आपकी 40 जो है वो बिल्कुल सक्सेसफुल रहे हैं। सबसे पहले अगर इस तरह की सैटेलाइट की बात करें तो हमारा 1988 में ट्राई किया गया था, लेकिन वहाँ ये फेल हुआ था। 1999 में सबसे पहला जो है ईओएस आपका जो है सक्सेसफुली लॉन्च किया गया। और अभी देख लो तो हाल फिलहाल में देखिए तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इस तरह के सैटेलाइट हम लोग तैनात कर रहे हैं। इसके दो रीज़न है दोस्तों। इसका पहला सबसे बड़ा रीज़न है कि हम लोग अब जो है ना, अगर इसरो की बात करें तो इसरो की टेक्नोलॉजी बहुत ही एडवांस हो चुकी है पहले के मुकाबले, बहुत ही जो है बिल्कुल state of the art type की उसकी क्वालिटीफुल लॉन्चिंग हो गई है। और इस तरह से वो बहुत ज़्यादा बहुत अच्छे सैटेलाइट का निर्माण भी कर रही है और साथ ही साथ उसको बिल्कुल एक एक्यूरेसी के साथ, PIN - POINT ACCURACY के साथ डिप्लॉय कर रही है। आमतौर पे अगर बात की जाए तो जो निगरानी के सैटेलाइट होते हैं ईओएस, आप याद रखिएगा कि जो ईओएस होते हैं या SURVILLANCE SETELLITE होते हैं वो लियो ऑर्बिट में डिप्लॉय किए जाते हैं, यानी लोअर अर्थ ऑर्बिट में। लेकिन यहाँ पर जो हम लोग इस सैटेलाइट की बात करें जिसको हम लोग अभी लॉन्च करेंगे फॉर द होम मिनिस्ट्री, उसको हम लोग फाइव टू सिक्स हंड्रेड किलोमीटर के एरिया में ना रख करके उसको हम लोग 400 किलोमीटर के एरिया में रखेंगे, ताकि वो और बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ इन चीज़ों पे नज़र बना सके। तो फिलहाल इस टॉपिक में इतना ही था दोस्तों। उम्मीद है आपको ये टॉपिक पसंद आई होगी और आपको हमारे देश के जवानों का काम बिल्कुल सराहनीय है, कैसा लगता है इस पे आप अपने कमेंट दे सकते हैं और उनके लिए कमेंट सेक्शन में एक सैल्यूट जरूर दीजिएगा दोस्तों, जिन्होंने अपनी नींद चैन सब खो करके हमारी जो है नींद चैन बरकरार रखी है। थैंक यू सो मच, जय हिंद।